संता की तपस्या से खुश होकर भगवान बोले वर मांगो वत्स वर संता प्रभू जैसा आप सोच रहे हैं मैं वैसा नहीं हूँ मुझे वदू चाहिए वदू लड़की कुर्ती सिल्वाने टेलर के पास गई टेलर से बोली भाईया कुर्ती का बाजू नेट वाला लगाना टेलर मैडम जी तू जी या थी जी हिटिलर देर इस नो वर्ड लाइक इंपॉसिबल इन माई डिक्शनरी संता अब बोलने से क्या फाइदा जब खरीदी थी तब चक करना चाहिए था ना लड़की आज भाईया ने मुझे तुमारे साथ बाइक पर देख लिया लड़का उत तेरे की फिर क्या हुआ लड़की फिर क्या जिक्शे के पैसे वापस ले लिये बहुत सब फैमली है हमारे हमने क्रिस गेल को एक तरफ डव से धोया फिर बस फिर क्या फिर डव को दो बार पाईज से दोना पड़ा एक अमरीकी डॉक्टर भारत आया बस टैंड पर एक किताब देखते ही उसे दिल का दौरब पड़ गया बीस रुपे की इस किताब का नाम था तीस दिन में डॉक्टर कैसे बने बक्सर की यह एक सची घटना है जिसे सुनकर इनसान की रूह काप जाती है मगर उन जालिमों के हाथ ना कापे बिनाग बीस जून 2015 मार्तर दो साल का मार्सुम बच्चा जो अभी सही तरह से बोल भी नहीं सकता था तीन लोगों ने उसे घेर लिया लोग भी कौन? उसके अपने एक बाप दूसरी उसकी मा और तीसरा उसका सगा चाचा पहले मिथी मिथी बातों से उसे बहकाया फुसलाया फिर आंगन के बीचो बीच उसे दबोच लिया वो हाथ जोड़ता रहा रोता रहा उसकी छीखों से आसमान लजा गया मगर उसके सगे माबाप और चाचा ने उसकी एक ना सुनी और उसे जबरदस्ती एक धादार उस्तरे से टकला कर दिया गर्मी जो थी न गाउं में एक स्तरी थी उसके पती फौज में काम करती थी वह अपने पती को पत लिखना चाहती थी पर कम पड़ी लिखी होने के कारण उसे ये पता नहीं था कि पून विराम कहां लगेगा इसलिए उसका जहां मन करता था वही पून विराम लगा देती थी तो एक बार उसने अपने पती को कुछ इस प्रकार चित्थी लिखी ब्रखिय पून विराम का आतंग पत्नी का पत्र मेरे प्यारे जीवन साथी मेरा प्रणाम आपके चड़नों में आपने अभी तक चित्थी नहीं लिखी मेरी सहेली को नोकरी मिल गई हमारी गाय को बच्छडा दिया है दादा जी ने शराब की लट लगा ली है मैंने तुमको बहुत खत लिखे पर तुम नहीं आये कुत्ते के बच्चे भेडिया खा गया दो महीने का राशन छुट्टी पर आते समिर ले आना एक खूबसूरत औरत मेरी सहेली बन गई है और इस समिर टीवी पर गाना गा रही है हमारी बकरी बेच दी गई है तुमारी मा तुमको बहुत याद कर रही है एक पडोसन हमें बहुत तन करती है तुमारी पार्वती ये खट पड़ते ही पती का हार्ट फेल हो गया